hello दोस्तों, आपके अपने YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं common medicines की, कि जो common medicines होती है वो कौन-कौन सी होती है जो कि सबसे ज़्यादा यूज की जाती है। सबके बारे में बात करेंगे एक एक सिम्टम जैसे फीवर वगैरह या कोई भी जो भी डिजीज़ होती है तो उसकी उसकी सभी medicines tablets के बारे में जानकारी प्राप्त करने की कोशिश करेंगे। तो गाइस, यह वीडियो सभी मेडिकल स्टूडेंट्स एंड जो अपना Medical Store खोलना चाहते हैं उन सभी के लिए होने वाली है। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। और आज की वीडियो में जो बात करेंगे कि जो common medicines होती है जो कि जब एक नया Medical Store खोलते हैं तब होनी चाहिए, हमें पता होनी चाहिए, या फिर एक medicalstudent को जो कि जनरली पता होना चाहिए। तो सबके बारे में बात करेंगे, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। चैनल पर नए हो तो subscribe करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना, क्योंकि गाइस आपको हमारे चैनल पर ऐसी ही medicine, medical and hospital related हर एक नॉलेजेबल वीडियो हमेशा मिलती रहेगी। तो गाइस चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस फर्स्ट नंबर पर बात करते हैं हम, वो है फीवर। तो गाइस हम फीवर की बात करेंगे कि इसमें कौन-कौन सी medicines यूज होती है। एंड गाइस एक एक मेडिसिन के बारे में भी हमारे चैनल पर वीडियो डली हुई है, जैसे पैरासीटामोल क्या है, इसमें क्या कंटेंट रहता है, कब यूज होता है, कितनी मात्रा में यूज होता है, तो वो भी आप देख सकते हो। मतलब एक एक मेडिसिन के बारे में भी यहाँ पर वीडियो मिल जाएगी, तो चैनल पर विजिट करके आप वीडियोस को देख सकते हो। तो वैसे अब बात करते हैं फीवर में कौन कौन सी tablets है जो कि यूज की जाती है। तो वैसे हम यहाँ पर बात करने वाले हैं जो कॉमनली यूज की जाती है एंड जो कम यूज की जाती है, दोनों प्रकार की बात करेंगे। तो यहाँ पर मैं बता दूंगा आपको कि ये कॉमनली यूज की जाती है एंड ये है जो कि कम मात्रा में यूज की जाती है। एंड हाई लेवल की डोज कौन सी होती है एंड कम लेवल की डोज कौन सी होती है। तो गाइस यहाँ पर फर्स्ट नंबर पे फीवर के लिए दी जाती है वो है पैरासीटामोल, जो कि काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव है और गाइस सबसे ज़्यादा यूज की जाती है, मोस्ट कॉमनली यूज की जाने वाली मेडिसिन है पैरासीटामोल। जब भी हमें फीवर वगैरह होती है तो पैरासीटामोल का यूज किया जाता है। एंड सेकंड नंबर पर जाती है guys Dolo 650। And guys इसका भी बहुत ज़्यादा यूज किया जाता है। इसका यूज ज़्यादातर जब भी हमें पेन वगैरह होता है तब भी इसका यूज किया जाता है एंड फीवर के सिम्टम्स पर भी इसका यूज किया जाता है। एंड थर्ड नंबर पर आ जाती है आइबुप्रोफेन, जिसका भी यूज फीवर के लिए किया जाता है एंड एस्पिरिन, इनका भी फीवर के लिए यूज किया जाता है। लेकिन गाइस इनका थोड़ा सीवियर प्रकार की फीवर के लिए यूज किया जाता है एंड ये पेशेंट की कंडीशन के हिसाब से जनरली डॉक्टर डिसाइड करते हैं, जब पेशेंट ज़्यादा ही सीरियस होता है तब इसका यूज किया जाता है। लेकिन जो कॉमनली है वो है पैरासीटामोल एंड डोलो 650, जो कि बहुत ज़्यादा यूज की जाती है। एंड गाइस अब बात करते हैं नेक्स्ट डिजीज़ की। तो गाइस हमारे नेक्स्ट डिजीज़ है वो है पेन। या गाइस जब भी हमें पेन होता है, यानी जब भी हमें पेन का सिम्टम आता है, पेन होता है, या तो पेन की बात करें तो पेन दो तीन प्रकार से होता है। जैसे कि अगर हमें कोई इंजरी हो जाती है यानी चोट लग जाती है तो उससे पेन होता है। एंड गाइस कभी मेंटली स्ट्रेस होता है तो उससे भी हमारे सर में पेन होता है एंड बॉडी में भी पेन हो सकता है। तो गाइस बात करते हैं कि जो पेन के लिए कौन-कौन सी medicines का यूज किया जाता है। तो गाइस सबसे फर्स्ट नंबर पर जाती है जो कि है डाइक्लोफेनिक, जो कि सबसे ज़्यादा यूज की जाती है। एंड गाइस कॉमनली यूज की जाने वाली tablets है डाइक्लोफेनिक, जो कि इंजेक्शन और टैबलेट दोनों फॉर्म आपको देखने को मिल जाती है। एंड गाइस सेकंड नंबर पर है ट्रामाडोल, जो कि सीवियर प्रकार के पेन के लिए यूज की जाती है। गाइस जब भी सीवियर पेन होता है यानी बहुत ज़्यादा पेन हो जाता है, यानी जब कोई पेशेंट है जिसके बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है, यानी किसी का एक्सीडेंट वगैरह हो गया है या बहुत ज़्यादा चोट लग गई है और बहुत ज़्यादा उसको पेन हो रहा है, तब इसका यूज किया जाता है ट्रामाडोल का।
एंड आइबुप्रोफेन का भी सीवियर और एस्पिरिन का भी सीवियर पेन के लिए यूज किया जाता है, यानी ये तीनों का सीवियर पेन के लिए यूज किया जाता है। लेकिन फर्स्ट नंबर पे इसका यूज करते हैं एंड इसके बाद ट्रामाडोल का यूज करते हैं एंड इनके बाद है इनका यूज करते हैं। जब इनसे भी पेन कम नहीं होता है तब आइबुप्रोफेन एंड एस्पिरिन वगैरह का यूज करते हैं। तो गाइस अब बात करते हैं नेक्स्ट tablets की। तो गाइस हमारे नेक्स्ट डिजीज आ जाती है कफ, यानी जब भी हमें खांसी हो जाती है तो कौन कौन सी tablets का है या फिर सिरप का यूज किया जाता है। तो गाइस फर्स्ट नंबर पे है बेंजोनाटेट एंड गाइस सेकंड नंबर पे है म्यूसिनेक्स। तो गाइस ये दोनों ही काफ़ी ज़्यादा यूज की जाती है, लेकिन जो बेंजोनाटेट है जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज की जाती है, जो मोस्ट कॉमनली यूज की जाती है, यानी बहुत ज़्यादा यूज की जाती है। एंड जो सेकंड नंबर पे है इसका भी काफ़ी ज़्यादा यूज किया जाता है। तो दोनों ही काफ़ी इफेक्टिव tablets है जो कि ड्राई कफ और वेट कफ दोनों में ही इसका यूज किया जाता है। तो गाइस अब बात करते हैं नेक्स्ट की। तो गाइस हमारे नेक्स्ट आ जाता है कोल्ड, यानी जब भी हमें जुकाम हो जाती है, यानी हमारी नाक से पानी आता है, यानी वाटरी नोज हो जाती है, तब कौन कौन सी tablets का यूज किया जाता है, तो उनके बारे में यहाँ पर बात करने वाले हैं। तो गाइस फर्स्ट नंबर पर जाती है सिट्रीजाइन। गाइस जब भी हमें फर्स्ट पर जब भी हमें मतलब जो जुकाम के सिम्टम दिखाई देते हैं तो हम फर्स्ट नंबर पर यूज करते हैं वो है सिट्रीजाइन, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज की जाती है। सिट्रीजाइन टेबलेट्स के नाम से आपको देखने को मिल जाती है। एंड गाइस सेकंड नंबर पर जाती है फिनेलेफ्रिन एंड हाइड्रोक्लोराइड, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज की जाती है, बट सबसे ज़्यादा की जाती है वो सिट्रीजाइन। एंड गाइस जब भी सिट्रीजाइन से कंट्रोल नहीं होता है तो सेकंड नंबर पर आती है लीवोसिट्रीजाइन, जो कि यहाँ पर शो नहीं कर रही है, लिख रही नहीं है, बट जो सेकंड नंबर पर आती है वो है लिब्रोसिट्रीजाइन, लीवोसिट्रीजाइन, जो कि सीवियर जब भी बहुत ज़्यादा जुकाम हो जाती है और कंट्रोल नहीं हो रही है सिट्रीजाइन वगैरह से, तब इसका यूज किया जाता है लीवोसिट्रीजाइन का, जो कि एलर्जिक रिएक्शन में यूज किया जाता है। एंड गाइस अब नेक्स्ट बात करते हैं तो गाइस हमारे नेक्स्ट आ जाती है वॉमिटिंग, यानी जब भी हमें उल्टी होती है या उल्टी का मन करता है, यानी नोजिया होता है, तो कौन कौन सी tablets का इंजेक्शन का यूज किया जाता है। तो गाइस सबसे फर्स्ट नंबर पर जाता है ऑनडेनसेट्रॉन, जो कि एम सेट के नाम से काफ़ी ज़्यादा फेमस है, जो कि फोर एम एल का इसका इंजेक्शन मिल जाता है एंड tablets भी फोर एम एल की मिल जाती है, जो कि सबसे ज़्यादा यूज कॉमनली यूज की जाती है। जब भी वोमिटिंग होती है, वोमिटिंग के सिम्टम दिखते हैं, तो पेशेंट को सबसे पहले जो दी जाती है वो इंजेक्शन या tablets है वो है ऑनडेनसेट्रॉन, जो कि गाइस जब वोमिटिंग होती है तो सबसे ज़्यादा injections का यूज किया जाता है, क्योंकि जब भी किसी पेशेंट को ज़्यादा वोमिटिंग हो रही है तो जब भी हम उसको tablets देंगे तो वो शायद बाहर निकलने के खतरे रहता है। जब भी उसको वोमिटिंग होगी तो वो tablets बाहर भी आ सकती है, इसलिए वो इफेक्ट नहीं करेगी बॉडी में और बॉडी में ऑब्जॉर्व नहीं होगी, इसलिए हम ज़्यादातर है जो वोमिटिंग में है injections का यूज किया जाता है। एंड गाइस सेकंड नंबर पर जाती है एप्रीप्रिएंट, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज की जाती है, लेकिन गाइस इससे ज़्यादा यूज की जाने वाली है मेटोक्लोप्रामाइड, जो कि रेगनाल नाम से काफ़ी ज़्यादा फेमस है। गाइस ये नॉर्मली जब हमें मतलब वॉमिटिंग होने लगती है तब इसका यूज किया जाता है, लेकिन जब कंट्रोल नहीं होती है तब इसका यूज किया जाता है मेटाक्लोप्रामाइड का, जो कि रेगनाल नाम से आपको देखने को मिल जाती है। एंड गाइस अब नेक्स्ट बात करते हैं तो गाइस हमारी नेक्स्ट है डायरिया, यानी जब भी दस्त हो जाते हैं यानी लूज मोशन हो जाते हैं तो कौन कौन से tablets का यूज करते हैं उसके बारे में यहाँ पर बात करेंगे। तो गाइस सबसे ज़्यादा यूज की जाने वाला है जो tablets है वो है लोपेरामाइड, जो कि सबसे ज़्यादा वो मोस्ट कॉमनली यूज की जाने वाली tablets है लोपेरामाइड हाइड्रोक्लोराइड नाम से आपको देखने को मिल जाती है।
एंड गाइस सेकंड नंबर पर है लोनोटिल, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज की जाती है, लेकिन सबसे ज़्यादा है जो कि लोपेरामाइड यूज की जा सकती है गाइस। यही आपको सब जगह Medical Store पर देखने को मिल जाती है। एंड गाइस नेक्स्ट बात करते हैं तो गाइस नेक्स्ट है हेडेक, यानी सर दर्द। यानी गाइस जब भी हमें सर में दर्द होता है तो कौन कौन सी tablets का यूज किया जाता है। तो गाइस फर्स्ट नंबर पर जाती है एसिटामिनोफेन एंड सेकंड नंबर पर जाती है आइबुप्रोफेन एंड थर्ड नंबर पर जाती है नाप्रोक्स। तो गाइस फर्स्ट नंबर पर जो है एसिटामिनोफेन, तो इसका भी यूज काफ़ी ज़्यादा किया जाता है। एंड सबसे ज़्यादा जो हेडेक में यूज किया जाता है वो है आइबुप्रोफेन, जो कि बहुत ज़्यादा यूज की जाती है। मोस्ट कॉमनली आइबुप्रोफेन का यूज किया जाता है जब भी सर में दर्द होता है, हेडेक होता है। एंड गाइस जो डोलो tablets आते हैं उसका भी यहाँ पर यूज कर सकते हैं हेडेक के अंदर। एंड जब सीवियर हेडेक होता है तो इसमें यूज करते हैं नाप्रोक्सेन। एंड गाइस अब नेक्स्ट बात करते हैं तो गाइस नेक्स्ट बात करें तो नेक्स्ट आ जाती है एलर्जी। यानी जब भी हमें एलर्जी होती है, यानी गाइस जब भी हमारी बॉडी में किसी प्रकार की एलर्जी होती है, यानी हिस्टामिक रिएक्शन होती है, तो जो एंटी हिस्टामिन जो ड्रग है वो इंजेक्शन है या tablets है उनका यूज किया जाता है। तो उनके बारे में यहाँ पर बात करने वाले हैं जो कि एलर्जी को ट्रीट करने के लिए यूज की जाते हैं। तो गाइस सबसे फर्स्ट नंबर पर जाती है फ्रेनामाइन, जो कि एविल नाम से आपको देखने को मिल जाती है। एंड गाइस सबसे ज़्यादा इसका यूज किया जाता है, जो कि मोस्ट कॉमनली जब भी हमें फर्स्ट सिम्टम दिखते हैं तो सबसे पहले हम एविल का ही यूज करते हैं, जो कि नॉर्मली डोज में मिल जाती है। एंड सबसे ज़्यादा इसका ही सबसे पहले इसका ही यूज किया जाता है। एंड गाइस सेकंड नंबर पर जाती है सिट्रीजाइन, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज की जाती है। इसका भी जब भी हमें एलर्जी होती है, जुकाम वगैरह होती है या आई से पानी आता है, यानी आई वाटरी आई होती है, एंड कुछ भी जो भी मतलब एलर्जी से सिम्टम दिखाई देते हैं, यानी एलर्जी रिएक्शन होती है बॉडी में, तो सबसे पहले तो एविल यूज की जाती है। इसके बाद यानी उससे कंट्रोल नहीं होता है तो सिट्रीजाइन यूज की जाती है। एंड गाइस जब भी इससे भी कंट्रोल नहीं होगा तो डेक्सामेथासोन का यूज किया जाता है। जब भी सीवियर प्रकार की एलर्जी हो जाती है, सीवियर एलर्जी हो जाती है, तब डेक्सामेथासोन का यूज किया जाता है। अब बात करते हैं गाइस नेक्स्ट की। तो गाइस हमारा नेक्स्ट आ जाते हैं इन्फेक्शन। यानी गाइस जब भी हमारी बॉडी में किसी प्रकार का इन्फेक्शन होता है तो कौन कौन सी एंटीबायोटिक्स का यूज किया जाता है, क्योंकि गाइस जब भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन होगा तो एंटीबायोटिक्स का यूज किया जाएगा, जो कि बैक्टीरिया को किल करेगी यानी ख़त्म करने की कोशिश करेगी। तो गाइस फर्स्ट नंबर पे है वो कि यहाँ पर शो नहीं कर रही है, वो है मोनोसेफ, जो कि गाइस जब भी हमें कोई भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन के चांस दिखाई देते हैं बॉडी में तो फर्स्ट नंबर पर मोनोसेफ का यूज किया जाता है, जो कि वन ग्राम में आपको देखने को मिल जाती है। एंड गाइस सेकंड नंबर पे यूज किया जाता है पेनिसिलिन वगैरह का। एंड थर्ड नंबर पे है जब भी सीवियर इन्फेक्शन हो जाता है बॉडी में तो उसमें यूज किया जाता है अमोक्सिसिलिन। एंड गाइस जब भी और भी उससे भी सीवियर हो जाता है तो इसमें यूज किया जाता है एजिथ्रोमाइसिन। एंड एक और आती है एरिथ्रोमाइसिन। तो इन दोनों का सीवियर ये मतलब ये तीनों है अमोक्सिसिलिन, एजिथ्रोमाइसिन एंड एरिथ्रोमाइसिन, तो इनका सीवियर इन्फेक्शन में यूज किया जाता है। एंड जब भी नॉर्मल इन्फेक्शन होता है तो उसमें यूज किया जाता है मोनोसेफ एंड पिपरसिलिन टेजोबैक्टम वगैरह नाम से आपको देखने को मिल जाती है। तो इनका नॉर्मल इन्फेक्शन में यूज किया जाता है। एंड जो ये तीन है जो कि मैंने बताया अभी, एमोक्सिसिलिन, एजिथ्रोमाइसिन है, एरिथ्रोमाइसिन, तो इनका यूज सीवियर प्रकार के इन्फेक्शन में किया जाता है। जब भी सीवियर इन्फेक्शन हो जाता है तो उसको क्लिक करने के लिए, उसको रोकने के लिए इन tablets का, इन injections का यूज किया जाता है। एंड गाइस अब नेक्स्ट बात करते हैं तो गाइस हमारे नेक्स्ट आ जाता है अब्डोमिनल पेन, यानी गाइस जब भी पेन अब्डोमिनल होता है यानी पेट में दर्द होता है तो कौन कौन सी tablets का, injections का यूज किया जाता है, तो उनके बारे में बात करेंगे। तो गाइस सबसे फर्स्ट नंबर पे आ जाती है जो टैबलेट है वो है एनाफोर्टेन, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज की जाती है। जब भी हमें फर्स्ट पे जब भी हमें पेट में दर्द होता है यानी अब्डोमिनल पेन होता है तो उसमें सबसे पहले यूज की जाती है एनाफोर्टेन। एंड गाइस पेट में भी दर्द मतलब अलग अलग कंडीशन के हिसाब से होता है, एरिया वाइज होता है, तो उसमें हमें पता लगाना होता है कि कौन से एरिया में पेन हो रहा है, जिससे कि हमें पता चल जाए कि पेन की वजह क्या है असलियत। अगर गाइस हमारी बॉडी में पेन हो रहा है राइट लोअर साइड, तो हम यहाँ पर सोच समझ सकते हैं कि यहाँ पर मतलब अपेंडिसाइटिस वगैरह भी हो सकती है, यानी अपेंडिक्स का पेन वगैरह भी हो सकता है। एंड गाइस और इलाके में अलग अलग बीमारी की वजह से भी पेन हो सकता है। तो पहले हमें जो पेन है उसकी साइट यानी एरिया पहले सेलेक्ट करना होता है, उसके हिसाब से इसका ट्रीट किया जाता है। एंड गाइस जो गैस वगैरह के लिए है उनके लिए यूज किया जाता है एनास्पाज एंड मेटाल स्पाज। जब भी हमारे मतलब पेट में यानी गैस बनती है तो उसको ट्रीट करने के लिए, उससे पेन होता है तो उसको ट्रीट करने के लिए मेफ्टाल स्पाज का यूज किया जाता है एंड एनास्पाज का यूज किया जाता है। एंड जब सीवियर होता है तो इसमें वो यूज करते हैं एजोटम, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज की जाती है। एंड गाइस सबसे ज़्यादा कॉमनली यूज किया जाता है मेफ्टाल स्पाज, जो कि डाइसाइक्लोमाइन के नाम से आपको देखने को मिल जाता है। एंड गाइस अब नेक्स्ट बात करते हैं तो गाइस हमारा नेक्स्ट आ जाता है कॉन्स्टिपेशन, यानी जब भी हमें कॉन्स्टिपेशन होता है यानी कब्ज होता है तो कौन कौन सी tablets का या इंजेक्शन का या सॉल्यूशन का यूज किया जाता है, उनके बारे में यहाँ पर बात करेंगे। तो गाइस यहाँ पर ज़्यादातर जो कॉन्स्टिपेशन में है सॉल्यूशंस का यूज किया जाता है। एंड कुछ tablets भी आती है, जैसे कि अब यहाँ पर फर्स्ट टैबलेट है वो है डोक्यूसेट सोडियम, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज की जाती है जो जब भी कॉन्स्टिपेशन होता है। एंड गाइस यहाँ पर जो नीचे लिख रहे हैं ये है अपने सॉल्यूशंस, जो कि है colic and Dulcolax and enema. And guys जब भी हमें कॉन्स्टिपेशन होता है तो सबसे ज़्यादा सॉल्यूशन का यूज किया जाता है वो होता है एनीमा, यानी एनीमा सॉल्यूशन का यूज किया जाता है। जब कॉन्स्टिपेशन हो जाता है तो उसको रिलीव करने के लिए और स्टूल को स्मूथनेस बनाने के लिए, स्मूथ करने के लिए एनीमा का यूज किया जाता है, जो कि सॉल्यूशन आता है हंड्रेड एम एल की या फिर फिफ्टी एम एल की बोतल आती है, जो उसको एनएस के द्वारा इंसर्ट कर दिया जाता है, जिससे कि वो वहाँ के एरिया को मतलब सॉफ्टनेस कर देती है, जिससे कि हम आसानी से स्टूल पास आउट कर पाते हैं और इससे कि कॉन्स्टिपेशन जैसी समस्या का समाधान हो पाता है और उसको ट्रीट कर पाते हैं। तो गाइस इसके लिए ज़्यादातर एनीमा वगैरह का यूज किया जाता है, लेकिन कुछ tablets भी आती है, जैसे कि अभी बात की डोक्यूसेट सोडियम, ऐसी tablets का भी यहाँ पर यूज किया जाता है कॉन्स्टिपेशन के अंदर। तो गाइस अब नेक्स्ट बात करते हैं तो गाइस हमारा नेक्स्ट आ जाता है स्वेलिंग, यानी गाइस जब भी हमें स्वेलिंग आती है यानी सूजन आती है बॉडी में, कहीं भी सूजन आती है तो आइबुप्रोफेन का यूज किया जाता है। आइबुप्रोफेन है जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज की जाती है जब भी हमें स्वेलिंग आती है।
तो गाइस आज की वीडियो हमने ज़्यादातर medicines को कवर करने की कोशिश की जो कि जनरली यूज की जाती है, बहुत कॉमन यूज की जाती है। तो गाइस इस वीडियो के माध्यम से आप देख सकते हो कि कौन कौन सी medicines का यूज कब किया जाता है एंड फीवर में कौन सी या पेन में या कोई भी एलर्जी में कौन कौन सी medicine का यूज की जाता है। एंड गाइस अगर आप Medical Store खोलना चाहते हैं तो भी आप ऐसी मेडिसिन रख सकते हो और आपको इसके बारे में नॉलेज भी होना चाहिए। अगर एक एक सेपरेट medicines के बारे में वीडियो देखना चाहते हैं तो वो आप हमारे चैनल पर विजिट करके देख सकते हो, क्योंकि गाइस हमारे चैनल पर ऐसी ही बहुत सारी वीडियो डली हुई है जिन जिसमें emergency injection, emergency medicine and generally medicine and antibiotics और एक एक करके सारी एंटीबायोटिक्स, इंजेक्शन सबके बारे में वीडियो डली हुई है, तो आप विजिट करके ज़रूर देखें। और गाइस वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना, जिससे आने वाली हर वीडियो को नोटिफिकेशन मिल सके। और गाइस इसका नेक्स्ट पार्ट भी हमारे चैनल पर आ जाएगा, तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना, जब भी हम वीडियो डालें तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच सके। और गाइस कोई नया टॉपिक सजेस्ट करना चाहते हैं वो भी आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो गाइस इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं, मिलते हैं नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।